नमस्कार सबको, आज का ये मेरा वीडियो उन बच्चों के लिए हैं, उन पेरेंट्स के लिए हैं, जिन पेरेंट्स को अपने बच्चों से बहुत ज़ादा उनको कई बार प्रॉब्लम हो जाती हैं और बच्चे या तो वो बहुत स्टबन हैं, या वो लर्न करते हैं और 40 years का experience है as a parent also so first of all is that try to understand your child as a child in which the child should Plan. प्लान करिए, for example, अगर बच्चा बहुत जल्दी fast learner नहीं है, तो आप क्या करें, fast learner का मतलब यह नहीं कि slow learner है, fast learner का मतलब यह कि बहुत बड़े-बड़े answers नहीं मगप कर सकता, तो आप, specially social science, जो कि मेरा अपना subject है, तो आप क्या करिए, कि subject को, जो भी answers है, उनको आप simplify कर दीजे, और उनको point form में कर दीजे, अगर आपको कोई problem आ रही है, तो मैं आपको number अपना description box पे देदूँगी, you can contact me, तो पहले तो आप answer को बहुत अच्छे से divide कर दीजे, उसको simplify कर दीजे, secondly, आप बच्चे का अपना normal routine में भी, प्लीज, अपने बच्चे का time schedule जरूर बनाएए, normal routine में, exam में तो देखिए, आप जो date sheet है, उसके according चलेंगे, लेकिन अपने बच्चे का time schedule जरूर बनाएए, और मैं यह बोल रही हूँ जो, तो वो primary और middle level तक के बच्चे को cattle करने के लिए बोल रहे हूँ, और उस time frame के according, थोड़ा सा flexible करते हुए, बच्चे को उस according, उसकी आदर जालिए, number, point number three is, कि बच्चे को कोशिश करिए written practice दे, worksheets बनाएए, simple करके worksheets बनाएए, पर अपने बच्चों को written practice बहुत जरूरी दीजिए, next point is, reading habit डालिए, reading habits से आप देखिए, बच्चों के बहुत सारी problems solve होती है, specially social science, science और languages, इसमें भी reading habits से बहुत जादा impact होता है, तो please अपने बच्चों को reading habits जरूर डालिए, and the next point जो बहुत ज़्यादा important है, मैं अपनी PTM में भी कई बार सुरूरी इसको कह चुके हूँ, और parents को भी कहती थी, जो शायद मेरी वीडियो देख रहे हैं, हो सकता, उसमें से कोई parent भी हो, तो उनको याद होगा, अपने आप खाना खाने में और दूसरे को खाना देखने में effect होता है, अपने आप खाना काते तब ही पेट भरता है न, तो ऐसे ही students को, अपने बच्चों को थोड़ा सा ये inculcate कीजिए, कि वो अपने आप अपने books निकालके पड़ें, और force करने में पड़ेंगे, उसमें जमीन आसमान का अंतर होता है, ये धीरे-धीरे अपने बच्चों को समझाईए, next is अपने बच्चों को discussion में participate कराईए, उनको मतलब उनकी studies are related, घरेलू बातों में नहीं studies are related, जैसे आप अपने बच्चे को कहिए कि अगर वो नहीं पड़ेंगे, तो क्या होगा, आपको लेगा कि मैं primary के बच्चे हैं, सब समझते हैं, बच्चे सब समझदार हैं, ठीक है, first class नहीं, second class नहीं, आगे बच्चों को समझाईए, कि अगर वो नहीं पड़ेंगे, तो उसका repercussion क्या होगा, उनको या तो school से निकाल दिया जाएगा, या parents निकाल लेंगे, कोई भी आप इस तरीके का उनको दीदे, next is, please निराश मत होईए, मैंने खुद अपने experience के बेसे सारी, मैंने बहुत बच्चे ऐसे देखे हैं, जो बहुत ना primary में कुछ करते थे, ना वो middle में कुछ करते थे, लेकिन board में बहुत अच्छा किया, board classes में उन्होंने बहुत perfectly किया, और आगे इस समय कोई विदेशों में या अपने देश में बहुत अच्छे से वो settled हैं, don't go on marks, धीरे धीरे करके आप देखे, आप बच्चे को अपने motivate करिये, और निराश मत होए, जैसे आपने मेहनत करी, बच्चा नहीं कर रहा है, test में नहीं करके आया, एक test में नहीं करा, दूसरे में नहीं करा, ultimately मैं आपको बता रही हूँ, guarantee के साथ कह रही हूँ कि बच्चा end of the day आपकी मेहनत जरूर रंगलाएगी, कभी न कभी जरूर रंगलाएगी, निराश मत होए, and please angry भी मत होए, गुसा मत करिये अपने बच्चे के ओपर, आता है गुसा, ये भी मैं मानते हो, ऐसा नहीं है कि मैं as a parent अपने बच्चों के ओपर मैंने गुसा ने किया, गुसा में आकर बच्चा और ज़्यादा stubborn हो जाएगा, तो please उस बच्चे के ओपर आप गुसा मत करिये, क्योंकि आप गुसा करेंगे, निराश होंगे, वो जो चीज है, वो उसको भी pass on होगी, उसको motivate जरूर करिये, don't compare your child with anyone, anyone means anyone, अपने बच्चे को किसी से भी, please compare नहीं करिये, let the child be of his own, उसमें confidence जरूर पैदा करिये, कोशिश करिये कि वो किसी ना किसी cultural activity में भी participate करें, कोशिश करियेगा, तो आप अगर self डालेंगे, उसको motivate करेंगे, और देखे, opportunities बहुत है, आप उसको मत बताये, लेकिन मैं आपको बता रहे हूँ, आज के world में global world है, आप देख र होए, all the best to all of you, and keep on working hard with your children, worksheets बनाईए, worksheets बनाने में कोई help चाहिए, तो मुझसे आप help ले सकते हैं, मैं अपना number जो है, वो description box में आपको दे दोगी, thank you, namaskar, jahin